नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है पहाडी ब्रदर्स ओफिशिल स्पोर्च चैनल में फ्रेंच ओपन 2024 में भारत की अल्मोस्ट अच्छी प्रदर्शन रहा जिसमें सत्विक साहराच इराक्षे थी आज फाइनल मैच खेलेंगे लेकिन सेमी फाइनल डे में हमारे लक्ष साहन थाइलेंड प्लेयर कुलावुत विदित सरन से तीन सेट के मैच में हार गए पहला सेट जीतने के बाद सेकंड और थर्ड सेट लक्ष साहन अपना हार गए और तो उन्हें अच्छा परफॉर्मेंस दिया इस पूरे टूर्नामेंट में फ्रेंच ओपन में काफी अच्छी फोर्म में दिखे बट चलो सेमी फाइनल में वो हार गई उतना कोई टेंशन वाली बात नहीं क्योंकि वो कमबक स्टेज में हैं और कमबक ऐसे ही होगा धीरे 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 जीत कर एकदम से आकर जीट जाएंगे वो comeback नहीं होगा वो फिर एक तुका माना जाएगा लेकिन अभी वो अच्छी form में दिख रहे हैं उमीद है कि अगले tournament England Open 2024 में वो और भी जादा अच्छी परदर्शन करेंगे और कुला हुद को शायद किसी मैच में हराते हुए भी नजर आ जाएंगे रही बात सत्विक साहिराज चिराक शेठीगी तो आज मैच खेलने वाले हैं वो चाइनीज ताइपाई ताइवान के खिलारी के गिलाव ली एंड वैंग तो फिलाल ये जो चाइनीज ताइपाई प्लेयर है इनकी वोल रैंक है 16 और सत्विक साहिराज की रैंक है 1 लेकिन वहीं पर वोल टूर रैंक की बात की जाए क्योंकि वोल टूर रैंक अच्छी है इस साल ये अच्छा प्रदर्शन कर रही है तो भारत के लिए फाइनल मैच टफ होने वाला है लेकिन पिछले दो मैचेज की बात करें तो सत्विक साहिराज चिराक्षेठी ने इनको दोनों मैचेज में हाराया है दो ही मैच हुए इनके बीच दोनों मैच साहिची जीते हैं तो 2-0 का head to head रहा है तो उमीद है कि आज भी अपना ये मैच easily जीत जाएंगे फ्रेंच ओपन के चांपियन बनेंगे हमारे सत्विक साहिराज चिराक्षेठी तो देखते हैं कैसा मैच रहेगा टाइमिंग्स की बात की जाए तो लगबग 7 बच के 30 मिनट का approximate time है लेकिन मेरे according ये मैच 8 बज़े तक शुरू होगा या लगबग 8 या 9 भी बच सकते हैं क्योंकि आज final है तो हर मैच के बाद winning ceremony होगी जिसमें 10-15 मिनट आप और extra लेकर चलिए तो सबसे last match है सहत्ची का तो लगबग 9 भज़ने ही वाले हैं आज के दिन भी आज final के match के लिए भी तो चलिए I hope आपको मैंने सारी information दे दी होगी वीडियो का like जरूर करिएगा चैनल परना है तो subscribe जरूर करिएगा लेखते रहे हैं पहाड़ी ब्रदर्स और फिचल स्पोर्ट चैनल जय हिंद जय भारत